हेलो फ्रेंज, वेलकम टू माई चैनल सेल्फ में टुटोरियल आज हम लोग बात करने वाले हैं इंग्लेंड के इतिहांस के बारे में बीए ओनर्स हिस्ट्री पेपर के सेकेंड पेपर इंग्लेंड का इतिहांस तो इंग्लेंड के इतिहांस के अंतरगत मुख रूप से तीन पिरियड पढ़ने होते हैं फॉस्ट टूडर पिरियड, सेकेंड स्टूर्ट पिरियड और थर्ड हैनवर पिरियड तो आज हम लोग बात करने वाले हैं टूडर पिरियड से रिलेटेड टूपिक के बारे में तो आज का टूपिक है हैंडरी अस्टम का धर्म सुधार आंदोलन या हैंडरी अस्टम सुधार पार्लियामेंट के कार्ज अब हम हैंडरी अश्टम के सासन काल में हुए धर्म सुधार आंदोलन के बारे में चर्चा करें इससे पहले हम ट्यूडर काल के बारे में थोड़ा सा हम लोग स्टार्ट करेंगे कि ट्यूडर काल स्टार्ट कब से होता है तो आपको बतादें, Tudor Kaal का जो पर्थम सासक या राजा था, इंग्लेंड में Tudor Kaal के अंतरगत, वो था हैंड़ी सप्तम. यानि हैंड़ी सप्तम, मध्य काल का अंत और आधनिय यू के आगमन के संक्रांति काल में हैंड़ी सप्तम का राज्या रोहन हुआ. वह कर सकते हैं कि वह नवय यूग का परतनी थी था उसने अनेक विशम प्रस्तितियों का सामना करते हुए इंग्लेंड की गदी प्राप्त की थी हैंड्री सप्तम का राज्या रोहन 30 अक्टूबर 1450 इस्वी को हुआ और इस तरह से वह इंग्लेंड पर 1570 इस्वी तब सासन करते रहा उसकी साधी एड़वर्ड चतूर्थ की पुतरी एलिजावेट से हुई थी तो उसके पुतर हुआ हैंड्री अस्टम यानि कि हैंड्री सप्तम के मिर्त्यू के बाद हैंड्री अस्टम इंग्लेंड की गद्दी पर बैठा इस परकार हम कह सकते हैं कि हैंड्री सप्तम के बाद यानि हैंड्री सप्तम का काल था 1450 से 1507 और दो वर्स का काल मिस्रित काल कहा जा सकता है और हैंडरी अस्टम गद्धी पर बैठा 1509 इसवी में और 1547 इसवी तक वो इंग्लेंड के गद्धी पर विराज मान रहा अब हम चर्चा करना चाहेंगे हैंडरी अस्टम के धर्मसुधार आंदोलन के बारे में तो आपको मैं थोड़ा सा संशेप में बता दू कि धर्मसुधार आंदोलन के ताथ हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं कि धर्मसुधार आंदोलन हैंडरी अस्टम तो एक सुध कैथोलिक था लेकिन कैथोलिक का मतलब होता है कि वो traditional परमपरिक चर्च की विवस्ताओं या चर्च की रिति दिवाजों को मानने वाला था यानि रोम के पोप या पोप के अधिकार छेत्रों में विश्वास करने वाला था लेकिन वो किन प्रस्थितिऊं में धर्मसुधार आंदोलन को पुशाहित किया चर्च की पुरानी विवस्थाओं को समाप्त किया वो कौन सी प्रस्तिती थी जिससे विवस होकर हैंडरी एश्टम ने ऐसा किया इसकी हम लोग चर्चा करेंगे हमने कहा कि धर्म सुधार आंदोलन के समनांतर हम लोग पढ़ सकते हैं सुधार पार्लियामेंट सुधार पार्लियामेंट और धर्म सुधार आंदोलन एक दूसरे से जुड़े हुए हैं तो सुधार पार्लियामेंट की बैठक क्यों बुलाईगे इसकी भी हम लोग चर्चा करेंगे हैंडरी अस्टम पंद्रा सो नौ इस्वी में पिता हैंडरी सब्तम से बिरासत के रूप में प्राप्त बिर्टिश शमराज का उत्रादिकारी बना वह पहला टीडर सासक था जिसे गद्धी पर बैठने के समय किसी परकार के विरोध का सामना नहीं करना पड़ा इस परकार हैंडरी अस्टम अपनी कुछलता से अपनी मंत्रियों का चुनाव किया और इंग्लेंड की राजनिति को एक नया मोड दिया उसका सासनकाल आता है पंदर सोनो से पंदर सो से तालिस इस भी तक है उसके इस लंबे सासनकाल को हम दो भागों बाट सकते हैं अपने समझने की खादिर के हम लोग उसके इतने विश्दित सासनकाल को कैसे करें समझने की खादिर हम उसके सासनकाल को दो भागों बाट सकते हैं प्रत्थम भाग 20 वर्षों का समय विदेशनेती से संबंदित है, यानि विदेशनेती का मतलब होता है कि वो अपने पड़ोसी देशों के साथ 20 परकार सांति पूर्ण संबंद अस्थापित किया और अपने समराज का विस्तार किया, दूसरा भाग धर्म सुधार अंदोलन से संबंदित है, तो सासन के पर्थम भाग में राजा को बूले जैसा योग प्रधान मंतरी मिला, यानि कि मैं पहले ही बता चुकी कि उसने कुछलता से योग मंतरियों की नियुकती की, उन में से बूले जो था एकदम ज्यादा योग था, जो हैंरी अश्टम के हर कदम पर उ बैठक आपको मैं बता दू कि इंग्लेंड की यह परंपरा थी, कि उन्हें धन किया सकता होती थी, या उन्हें कोई समस्या होती थी, तो वो परल्लेमेंट के बैठक बुलाते, और परल्लेमेंट के बैठक बुलाने के बाद, बैठक में धन की मंजूरी पराप्त करते थे, या अन कोई समस्या होते थी उनका समाधान करते थे ऐसे ही परल्यामेंट के बैठक के लिए हम आगे पढ़ेंगे स्ट्वार्ट कल में जिसमें लॉंग परल्यामेंट के बैठक बुलाई जाती है तो वहीं है ये जो बैठक बुलाई गई वो थी सुधार परल्यामेंट जिसके तहत अब सुधार परल्यामेंट के बैठक क्यों बुलाई गई इसका सबसे मुख के कारण ये भी था कि हैंडरी अस्टम को धन क्या सकता तो थी और दूसरी बात हैंडरी अस्टम ने अपने तलाग के प्रश्ण को लेकर और सुधार के प्रश्ण को लेकर परल्यमेंट की बैठक बुलाई और इससे धर्म सुधार आंदोलन को भी बढ़ावा मिला इस परकार सासन के दोनो भाग हैंडरी अस्टम के सासन के काल को दो भागों में जबाटते हैं उसके दोनो भाग हैंडरी अस्टम के तलाग के प्रश्ण से संबन दीता हैं अब हम लोग चर्चा करेंगे कि हैंडरी अस्टम का तलाग का प्रश्ण है क्या जो पूरे राजनीत को परभावित करता है। धर्म सुधार अंदोलन को परभावित करता है। सुधार पार्लियामेंट को प्रभावित करता है। इसकी हम चर्चा आगे करेंगे। हैंडरी अश्टम हम कैथराइन का तलाक का प्रश्ण तो हैंडरी अश्टम जो है उसने छे साधिया की थी उनकी पत्नियों के नाम है कैथराइन, एन बोलिन, जेन सीमर, कलेब्स की एन, कैथराइन हावर्ड और कैथराइन पार लेकिन अभी हम लोग चर्चा कर रहे हैं, उसकी पहली पत्नी कैथराइन के तलाक के से संबंधी थे तो कैथराइन की पहली पत्नी थी, उन्हों तलाक क्यों देना चाहाँ, इसके बारे हम बात करेंगे तो हैंडरी अस्टम की पहली पतनी थी कैथराइन उसे कोई पुत्र नहीं था, नहीं कोई शंतान था इससे हैंडरी अस्टम काफी असंतुष्ट था और उसने असंतुष्ट होकर एक यूती जो एक दासी थी एन बोलिन, उससे वह प्रेम करने लगा और प्रेम करने लगा लेकिन वह उसे विवा करना चाहता था लेकिन वह विवा तभी कर सकता था जब वह कैथराइन से तलाग ले ले लेकिन कैथराइन का जो सम्मण्ध था वह स्पेन के राजा चार्ल्स पर्थम के साथ था चार्ल्स पंचम के साथ था तो जब हेंडरी ऐस्टम ने कैथराइन के तलाग के प्रश्न को रोम के पोप के पास भेजा तो आप अब सोचेंगे कि रोम के पोप के पास क्यों भेजा क्योंकि उस समय इंग्लेंड में चर्च की परधानता थी चर्च परधान होता था किसी भी तरह के विशे से समस्याएं होती थी वो चर्च के पोप के पास भेजी जाती थी और वहीं उसका समाधान करता था इसलिए उसने तलाग के प्रश्ण को सुल्व करने के लिए भी पोप के पास भेजा लेकिन पोप इस्पेन के राजा चाल्स पर थम पंचम के भैसे तलाग देने की आग्या में विलम किया क्यूंकि पोप जो था वो चाल्स पंचम से भै भी खाता था और दूसरी और वो इंग्लेंड के सासक हैंडरी अस्टम को भी विरोध में करना नहीं चाहता था इस कारण से वो बिलम किये था इस से पोप की इस ढूल मूल निथी से हैंडरी अस्टम की पोप के परती जो स्रधा थी जो हैंडरी अस्टम पोप को मानता था वो उसे घिर्णा में बदल गई और उसने पोप से छूपध होकर अनसाधनों का सहारा लिया यानि कि अब वो पोप से तलाग लेना नहीं जाता था पोप के माध्यम से वो कुछ अनसोच ढूलने लगा जो उनको तलाग दिला सके अनसाधनों का सहारा लिया लेकिन इसके तहट उसने टॉम्स क्रेनमर की सहायता से इरोप के विस्वी दालयों को अमंत्रित किया और ये जो विस्वी दाला के जो भी सहयोगी थे उनके सहयोग से क्रेनमर ने उसे तलाग की अनुमती दे दी और इस परकार कैथराइन और हैंडरी अश्टम का तलाग हो गया लेकिन वुलजे उसका परधान मंत्री था उसकी विदेश निती में उसकी सहयोग किया था लेकिन वो कैथराइन के तलाग के प्रश्ण पर हैंडरी अश्टम का विरोधी था वो नहीं चाहता था कि हो कैथराइन से उसका तलाग हो इस मामले को लेकर हैंडरी अश्टम पसंद नापसंद करने लगा और उस समय कुछ वुलजे ने भी कुछ ऐसे कार्ज किये थे जनता भी उसे वुलजे से छूब देती ऐसी इस्तिती में हम कह सकते हैं कि कैथराइन के तलाक के साथ ही वुलजे का पतन हो गया और वुलजे के अस्थान पर टॉम समूर चांसलर बना और वह एक उदरवादी था और उस समय चर्च के सोसन के विरूद इंग्लेंड में कटरपन थी लोग धर्म सुधार अंदोलन की मांग कर रहे थे यानि कि चर्च ने पूरे समाज में अविवस्था फैला दिया था इस कारण से लोग चाहते थे कि चर्च की स्थिति में सुधार हो और उस समय इंग्लेंड में धर्म सुधार अंदोलन इंग्लेंड के पूरे इउरोप में धर्म सुधार अंदोलन का परभाव था फॉली के माध्यम से ही चर्च के पादरियों को नश्ट किया और लोगों को पुराने चर्च की विवस्था के परती जागरू किया और पुराने कैथोलिक धर्म को समाप्त किया उस समय चर्च की धार्मिक प्रविती में बहुत सारे कुंठा, दुस्परचार, अविवस्था, आजक्ता फैल चुकी थी तो इरोप में ये अंदोलन तो चल ही रहा था इसका प्रभाव इंग्लेंड पर भी पड़ा और वहां के लोग भी चाहते थे कि चर्च की अविवस्था फैली हुई है वो समाप्त हो इस अनुकूल प्रस्थितियों में हैंडरी ने नौमबर 1529 सिस्वी में पार्लियामेंट की बैठक बुलाई आपको पता चल गया कि हैंडरी अस्टम एक तो तलाक के प्रस्थितियों सुधार कार्ण की वो चर्च से छुपद हो चुगा था अपने तलाक के प्रस्थितियों को लेकर कब बुलाई 1529 सिस्वी में और यह बैठक लगभग 14 वर्षों से इंगलेंड में नहीं बुलाई गई थी 14 वर्षों के बाद बुलाई जा रही थी और इस परकार यह पूरे 7 वर्षों तक अधिवेशन चलता रहा इन 7 वर्षों के दवरान हैंडरी और रोम के पोप के बीच भेदभाव बढ़ता गया यानि चर्च की पुरानी विवस्था में सुधार हुआ और इस कारण से रोम के पोप के बीच भेदभाव बढ़ता गया और परल्यामेंट द्वारा पोप के बीच भेदभाव बढ़ता के विरोध है अनेक सुधार अधिनियम पारित हुए इंग्लेंड के इतिहास में इसे सुधार परल्यामेंट या हैंडरी अश्टम का धर्म सुधार आंदोलन का भी नाम दिया गया है अब इस तरह हम लोग पढ़ सकते हैं आगे कि सुधार परल्यामेंट ने धर्म सुधार के लिए क्या-क्या कार्ज किया और किस परकार के कार्ज किया है अब ये नीचे दिया गया है अब हम लोग आगे पढ़ेंगे सुधार परलेमेंट की पर्थम बैठक में मुख रूप से चर्च की अधिकार छेत्र को कम किया गया यानि राजा की अधिकार छेत्र में पाद्रियों को लाया गया यानि पाद्रियों पर राजा का अधिकार हो गया तो इंग्लेंड में चर्च के पास बहुत सारी धन समपती थी, वसियत, वैपार और मिर्त्यू की फीस, चर्च की आमदनी के मुख सुरोध थे, ये लोग धर्म पत्रों की बिक्री भी करते थे और उसे भी आमदनी हो जाती है, अब धर्म पत्रों की बिक्री क्या है, वो एक परकार के धर्म पत्र होते थे, लेटर होते थे, जिसे वे लोग बेच कर लोगों को उन्हें पापों से मुक्ती दिलाने की बात करते थे, और ये जनता पैसा लेकर खरिती थी, इसे भी उनकी आमदनी होती थी, अता सुधार परल्यामेंट ने सबसे पहले चर्च की जेब बड़ा कर्मन किया, पादरी लोग खेती भी करते थे, उनके पास ज़्यादा जमीन जैदाद भी होते थे, राजा ने परल्यामेंट की सहाथा से चर्च के आयका सुरूत बंद कर दिया, अब राजा के आग्या के बिना, अब कोई भी पादरी एक से अधिक ब्रीती नहीं क कर सकता था, ब्रीती धारन का आदेश पहले पोप ही देता था, परन्तु पादरियों को अपने अधिकार छेतर में लाकर राजा ने उनकी सुविदाव पर पहला वार किया, यानि कि धर्म सुथार अंदरोन के छेतर में ये पहला कार्च किया गया, जब उनके आनावश्यक आमदनी के शुरोत को बंद कर दिया गया, सुधार पार्लियामेंट की दूसरी बैठक में प्रिमिनाईर एक्ट पास हुआ, अब इस एक्ट के तहत प्रिमिनाईर एक्ट के उलंगन करने वालों पर चुर्माना लगाया गया, ये विवस्था की गई थी कि, इस एक्ट के त इंग्लेंड में किसी भी समस्या को निप्टाने का निश्चय इंग्लेंड में ही किया जाए, प्रंत वूल्जे ने कैथराइन के तलाक का प्रश्ण, रोम के पोप के पास भेज कर नियमों का उलंगन किया, और पाद्रियों ने उसे पोप का दूद स्विकार कर उसमें सां अंत में राजा ने सभी पाद्रियों को दोसी ठाराया गया, और जो दोसी पाय गया उनमें जुर्मना भी लाया गया और नधन लेकर दोस्मुक्त कर दिया गया, इस तरह से दुसरी बैठक में स्परिमिना इरेक्ट पारित हुआ, तीसरी बैठक में यानि 1531 इसमी में पार्लियां गोशित हुआ, पंदरा सु 321 में परल्यामेंट ने राजा को इंगलेंड के चर्च और पाद्रियों का पर्दान संर्क्षक बनाने की घोशना की, इस घोशना से राजा चर्च और पाद्रियों का वास्तित, पर्दान हो गया, सभी पादरियों को आत्म समर्पन के दस्तवेज बर हास्ताक्षर करने परे जिसके अंसार चर्च समन्दी कोई भी नियम बिना राजा के आग्या के तयार नहीं किया जा सकता था ये था तीसरी बैठक अब चोथी बैठक में यानि 1532 में परल्यामेंट द्वारा एक्ट पास हुआ इस एक्ट के अनुसार राजा ने पोप को लाब का आंसिक दान देना बंद कर दिया अब पादरी आत्वा विसप पोप को दान देने के बदले राजा को ही वरकम देने लगे जो विसप इस नियम का उलंगन करते थे उनकी संपती और भूमी छिल ली जाते थी ऐसी प्रस्तिती में यदि पोप नए विसप का निर्वाचन नहीं कर पाते थे तो उनके दो सहकारी बिना पोप की आगया की परतिक्षा किये विसप का निर्वाचन कर सकते थे नए विधान के परयोग का आधिकार राजा आखिक्षा पर छोड़ दिया गया और इस तरह रोम के पोप के साथ सम्मंद विश्यत करने के दिशा में यह पहला कदम था दिल की आधिकी अपील रोम के पोप के यहां नहीं भेजी जा सकती थी इस परकार की अपील अब पाद्रियों की बड़ी सभा यानि अपर हाउस ओफ कनवोकेशन में की जाने लगी जिस पर आजा का पूर्ण आधिकार था आते हैं 1534 इस्वी में पार्लियामेंट की पच्वी बैठक बुलाई गए यानि पच्वी बैठक में दो एक्ट पास हुए एक First Royal Succession Act यानि प्रथम राज के उत्रादिकार कानून इस कानून तहद रानी कैथराइन का हैंडरी अस्टम से तलाख हो गया और उसकी जो संतान थी उसकी पुत्री मेरी उझे राजगदी से वन्चित कर दिया गया दूसरा एक्ट की हुआ Act of supremacy इस एक्ट के तहद हैंडरी ने पूप की सत्ता को अस्युकृत कर दिया और राजा इंगलेंड के चर्च का अध्यक्ष बना और पार्लियामेंट त्वारा स्युकृत विधान को मानने था विदेशी अनुसासन को अस्युकृत करने की पृतिग्या लोगों को लेनी पड़ी जो वैक्ती पृतिग्या नहीं करते थे उन्हें कैद कर लिया जाता था इस तरह से पार्लियामेंट की सात्वी और अन्तिम बैठक में छोटे-छोटे मठों को बंद करने की खोशना की गई यह कब हुआ 1536 में यानि की 1536 में पार्लियमेंट की सात्वी और अन्तिम बैठक बुलाई गई थी दो सो से कम वार्षिक आयवाले सभी मठों की समपति छील ले गई और उन पर राजा का अधिकार हो गया मठों की बरबादी से चर्च समपन्दी सारे अधिकार राजा के हाथ में आगए अब हम थोड़ा सा यहां बात करेंगे कि इन चर्चों की बरबादी से इंग्लेंड को कुछ फायदा भी हुआ तो कुछ घाटा भी है इसके अच्छे भी परणाम हुए और इसके बूरे परणाम भी हुए लेकिन अब हम लोग चर्चा करेंगे सुधार परल्यामेंट तो पढ़ लिए सुधार परल्यामेंट के तहत कौन-कौन से एक्ट पास हुए और किस तरज सुनस ने धर्म सुधार अंदोलन को प्रभावीत किया अब इसके हम लोग थोड़ा वसा निस्कर्स्त निकालेंगे किस का क्या प्रभाव पड़ा निस्कर्सता हम सुधार पारलेमेंट की कार्जयों की वेचना दो परकार्षि कर सकते हैं पर्थम तो इंग्लेंड का धर्म सुधार अंदोलन मुक्यत राजनीतिक था और धर्म सुधार अंदोलन के तहत चर्च पर राजा का अधिकार हो गया और चर्च के अधिकार पुराने रिती रिवाजों में यानि धर्म सुधार अंदोलन को बढ़ावावे मिला और दूसरी बात या है कि पोप के परभुत्य को मिटा कर सुधार पर्लेमेंट ने राजा को इतना सक्तिसाली बना दिया जितना कि न तो अब पहले कभी था और न अब बाद में हुआ राजा के हाथ में सारी शक्तिया आ गए चर्च की संपति पर भी उसका अधिकार हो गया इस तरह से राजा इंगलेंड का सर्वे सर्वा हो गया यानि धर्म के छेतर में भी वह सर्वे सर्वा हो गया और इस तरह से एक तरफ चर्च की पुरानी वेवस्था समाप्थ हुई यानि चर्ज की आवेवस्ता और जक्ता समाब थुई तो दूसरी तरफ इंगलेंड के सासक के निरंकुस्ता की और अग्रसर हुए अब हम लोग ने पढ़ा धर्मसुधारांदोलन आगे भी हम लोग पढ़ेंगे ट्यूडर डेपोटीज में यानि ट्यूडर रंकुस्ता एलिजावेथ के रिलिजियस पॉलिसी अभी आप लोग इसको पढ़िए नोट को पढ़िए समझेए नोट कर लिजिये इसको आपको ये वीडियो कैसा लगा आप जरूर बताइए अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिये अपने नेक्स्ट वीडियो को रिसीव करने के लिए जिसे आपको नए नए जो वीडियो अपलोड के जाए तो इसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें थैंक्यू